Hi everyone, whether you agree or not, but one thing I must say कि UPSC में जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सभी में से सबसे ज़्यादा जो परेशान करता है, चाहे रिसोर्सेज को लेके बात करें या फिर कवरेज एरिया को लेके बात करें, डेप्थ को लेके बात करें, तो वो है current affairs. Let me tell you about the green grass syndrome. You must have heard the phrase that grass is always greener on the other side. UPSC में इस आइडिया का सेंट्रल थीम यही है कि हमेशा हमको ये लगता है कि जो दूसरे कर रहे हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव है, और इसीलिए चाहे कोई कितना भी बोल दे, एक ईविल टेम्पटेशन होता है एडिशनल रिसोर्स फॉलो करने का। जो एक फियर ऑफ फोमो होता है ना, fear of missing out, it's a very real thing in UPSC preparation. जो लोग हिंदू फॉलो करते हैं उनको ये लगता है कि इंडियन एक्सप्रेस अच्छा है, जो लोग न्यूज़पेपर फॉलो करते हैं उनको लगता है कि उनका मैगज़ीन छूट रहा है, जो मंथली मैगज़ीन फॉलो करते हैं उनको ईयरली कंपाइलेशन पढ़ने का टेम्पटेशन होता है। और इस प्रोसेस में आप कुछ भी अच्छा नहीं कर पाते हो, ना ही न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ पाते हो, ना ही मंथली मैगज़ीन अच्छे से पढ़ पाते हो, और ना ही ईयरली कंपाइलेशन का इफेक्टिव यूज़ कर पाते हो। आप में से कुछ लोग होंगे जो न्यूज़पेपर भी फॉलो कर रहे होंगे, मंथली मैगज़ीन भी फॉलो करेंगे और लास्ट में जाके ईयरली कंपाइलेशन भी फॉलो करेंगे। और काफ़ी लोग ऐसे भी होंगे जो सिर्फ मैगज़ीन फॉलो कर रहे होंगे, उसमें से भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो सिर्फ मंथली मैगज़ीन फॉलो कर रहे होंगे, और बहुत से ऐसे भी होंगे जो सिर्फ ईयरली कंपाइलेशन पर रिलाई करेंगे। Now let me tell you one thing, जो ये सारी चीज़ें फॉलो कर रहे हैं और जो सिर्फ इसमें से एक या दो चीज़ें फॉलो कर रहे हैं, उनमें मैक्स टू मैक्स दो या तीन क्वेश्चन का ही डिफरेंस आएगा। नाउ आप यहाँ पे काउंटर कर सकते हो कि दो तीन क्वेश्चन मेक और ब्रेक का काम करता है। पॉइंट वन मार्क्स से आप क्वालिफाई कर जाते हो और पॉइंट वन मार्क्स से ही आप डिस्क्वालीफाई कर जाते हो। बट इन दो तीन क्वेश्चन को सही करने का जो कॉस्ट होता है ना, कई बार बहुत हाई हो जाता है। जितना आप इनपुट दे रहे हो उसके प्रपोर्शनेट आपको आउटपुट नहीं मिल रहा है। And this exam is all about balancing thing. जब तक आप खुद से किसी भी रिसोर्स का कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस नहीं करोगे और सिर्फ कोई बोल दिया है, कहीं से आपने देख लिया है, उसके पीछे एमलेसली और ब्लाइंडली भागते रहोगे, तब तक आप राइट ट्रैक पे नहीं आओगे। एंड द बिगेस्ट मिस्टेक जो मैक्सिमम लोग करते हैं, जब भी आप करंट अफेयर का ओवर एनालिसिस करते हो तब आप स्टैटिक पार्ट को कॉम्प्रोमाइज़ करते हो, क्योंकि देखो टाइम तो आपके पास लिमिटेड है, कहीं अगर आपको समय देना है तो कहीं से निकालना पड़ेगा। हमेशा आप इस बात को सुनोगे कि करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड नो डाउट कि करंट अफेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि करंट अफेयर ही आपका एग्ज़ाम क्लियर करा देगा। और उसके लिए आपको हर बॉक्सेस पे टिक करना होगा, ना कि सिर्फ आप एक चीज़ पे फोकस करो जहाँ से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल रहा है और बाकी चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ करो। And let me guarantee you one thing कि अगर आपका स्टैटिक पार्ट स्ट्रांग रहेगा तो चाहे कुछ भी हो जाए आपका प्री कभी नहीं रुकेगा। सबसे बड़ा लाई जो मुझे लगता है कि मार्केट में फैला हुआ है वो करंट अफेयर को लेके है कि बहुत से क्वेश्चंस करंट अफेयर से आते हैं। देखो करंट अफेयर को देखने का दो नज़रिया है, एक है जो एक्चुअली करंट अफेयर के क्वेश्चन होते हैं और दूसरे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो अपीयर्स टू बी, जो लगते हैं वो करंट अफेयर के हैं बट इन रियल वो करंट अफेयर नहीं होते हैं। देखो बेसिकली आप पेपर में तीन टाइप के क्वेश्चन देखोगे।
एक प्योरली करंट अफेयर होता है। By saying purely current affair I mean कि वो न्यूज़ एक डेढ़ साल के अंदर की है। The second type is contemporary affairs. Contemporary affairs मतलब कि जो दो साल से पहले की न्यूज़ है। फॉर एग्जांपल अब्राहम एकॉर्ड की बात करो या फिर क्वाड की बात करो तो ये करंट अफेयर की न्यूज़ नहीं है, ये कंटेम्प्रेरी अफेयर्स है। इसके बाद स्टैटिक बेस्ड करंट, बहुत से क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलेंगे जो स्टैटिक क्वेश्चन है बट उनको पूछा इसलिए गया है क्योंकि उनसे रिलेटेड न्यूज़ करंट अफेयर में थी। फॉर एग्जांपल प्रेसिडेंट का इलेक्शन होने वाला है तो आपसे POLITY में पूछ लिया था कि प्रेसिडेंट इलेक्शन कैसे होता है, क्या क्राइटेरिया होता है, एमपी के वोट की कितनी वैल्यू होती है, एमएलए की वोट की कितनी वैल्यू होती है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन हुए वो स्टैटिक बेस्ड करंट है। नाउ इन तीनों टाइपों में आप जितनी भी मेहनत करते हो वो पहले पार्ट के लिए करते हो जो प्योरली करंट अफेयर बेस्ड होता है, क्योंकि इट्स नॉट पॉसिबल कि आप पिछले दो तीन साल का करंट अफेयर पढ़ लो। जिनका ये दूसरा तीसरा अटैम्प्ट है वो तो चीज़ें पढ़े रहते हैं, उनको हो सकता है याद रहे, बट जिनका ये फर्स्ट अटैम्प्ट है, जो पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनके लिए ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि वो पिछले दो तीन साल का करंट अफेयर कवर करें। कोचिंग वालों के लिए बोलना बहुत ईजी होता है कि आप पिछले दो साल का तीन साल का करंट अफेयर कवर करके जाओ, बट जिसको कवर करना होता है आप उससे पूछो कि क्या हालत होती है। इवन दो साल का कवर करने के बाद भी ये श्योरिटी नहीं होती है कि आप सारे क्वेश्चन सही कर लोगे। इवन आप 2023 का पेपर भी देखोगे तो 2018 वाला करंट भी पूछा है, तो आप इतने पीछे तो नहीं ही जा सकते हो। यहाँ पे देखो 2022 में ये बताया गया कि करंट अफेयर से टोटल 22 क्वेश्चन आए थे, बट इन रियलिटी ये नंबर काफ़ी कम होता है। Now let me show you, ये 2022 का करंट अफेयर है। यहाँ पे आप इस क्वेश्चन को देखो, which of the following is not a bird, ये क्वेश्चन करंट अफेयर बेस्ड नहीं है। इसके बाद देखो मियावाकी मेथड, ये क्वेश्चन भी बहुत लोग करंट अफेयर बेस्ड कह रहे थे, बट बेसिकली ये कंटेम्प्रेरी अफेयर्स है, करंट अफेयर नहीं है। नाउ वेब 3.0 पूछा था, ये प्योरली करंट अफेयर बेस्ड है। इस क्वेश्चन को आप कहोगे कि ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। Now see the next question, यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हैदराबाद में रामानुजा का वर्ल्ड का सेकंड टॉलेस्ट स्टैचू इनॉग्रेट किया था, सो उसी से लिंक करके उनके टीचिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछा था। ये क्वेश्चन भी आपका करंट अफेयर बेस्ड नहीं है, ये क्वेश्चन बेसिकली आपका स्टैटिक बेस्ड करंट है। और जब भी आप आर्ट एंड कल्चर पढ़ोगे इस चीज़ को वहाँ पे क्लियरली पढ़ोगे। नाउ आप इसी तरह देख सकते हो क्यूबिट आया था, ये क्वेश्चन भी आपका स्टैटिक क्वेश्चन है, करंट अफेयर बेस्ड नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, प्राइम मिनिस्टर ने न्यू सर्किट हाउस इनॉग्रेट किया था नियर सोमनाथ टेम्पल। तो जो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था वो सोमनाथ टेम्पल से रिलेटेड था और ये आपका स्टैटिक बेस्ड करंट है। सो इस टाइप के क्वेश्चन को आप जनरली टारगेट नहीं कर पाते हो, बिकॉज जितने भी आप रेगुलर रिसोर्स पढ़ोगे बहुत कम चांस होता है कि इतने डीप में चीज़ों को कवर किया गया हो। ये 2022 का एनालिसिस था। इसके बाद हम 2023 का पेपर देखते हैं। ये आपका 2023 का पेपर है। लेट अस सी कि कितने क्वेश्चंस करंट अफेयर से पूछे गए थे। इस पेज में कोई भी क्वेश्चन करंट अफेयर से नहीं है, इस पेज में भी कोई क्वेश्चन करंट अफेयर बेस्ड नहीं है, बट काफ़ी जगह आप क्वेश्चन नंबर टेन को देखोगे तो इसको हम काउंट कर लेते हैं। एक हो गया आपका, इस पेज में भी कोई नहीं है, यहाँ भी कोई नहीं है। एक ये करंट अफेयर बेस्ड हो गया, दो क्वेश्चन हो गए। इसको भी आप इन रियलिटी देखोगे, स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड, तो ये आपका कंटेम्प्रेरी अफेयर्स है, ना कि करंट अफेयर। दो साल से पहले की ये न्यूज़ है एंड आई हाईली डाउट कि किसी ने भी ये पढ़ा होगा। एक ये क्वेश्चन करंट अफेयर बेस्ड है, ये भी आपको रेगुलर रिसोर्स में नहीं मिलेगा, ना ही आपको न्यूज़पेपर में मिलेगा, ना ही मैगजीन में मिलेगा। इस पेज में भी कोई नहीं है, यहाँ भी कोई नहीं है, इस पेज में भी कोई नहीं है। अब तक हमारा तीन हुआ है, एक ये हो गया, एक ये हो गया, चार पाँच। यहाँ भी आप देखोगे तो पूछा है जननी सुरक्षा योजना, ये भी एक प्योरली करंट अफेयर का क्वेश्चन नहीं है, स्कीम का क्वेश्चन है। और जननी सुरक्षा योजना बहुत पुरानी स्कीम है, स्टैटिक बेस्ड करंट है ये। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 52, अनीमिया मुक्त भारत, ये स्कीम भी 2018-19 की स्कीम है, तकरीबन चार पाँच साल पुरानी स्कीम है, तो आप इसको भी प्योरली करंट अफेयर में नहीं रखोगे। अब तक हमने पाँच क्वेश्चन देख लिया है और इन पाँच क्वेश्चन में से एक को छोड़ दें, U N O P S S three I initiative वाला, तो कोई भी question purely current affair based नहीं था। और U N O P S वाला क्वेश्चन भी ऐसा नहीं है कि प्योरली करंट अफेयर बेस्ड था। आप न्यूज़पेपर में मे बी इस इनिशिएटिव का नाम कभी सुने होंगे, वो भी आप रेगुलरली न्यूज़पेपर पढ़ो, हर चीज़ को ध्यान दो, हर चीज़ के बारे में, हर टर्म के बारे में गूगल पे जाके सर्च करोगे तभी आप उस क्वेश्चन का आंसर कर पाओगे। इस पेज में भी कोई करंट अफेयर बेस्ड नहीं है। कुछ लोग फिफ्टी सेवन्थ को कह रहे थे, बट ये प्योरली स्टैटिक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपका स्टैटिक बेस्ड करंट हो गया। छः क्वेश्चन हो गया है। यहाँ पे यूक्रेन का बॉर्डर पूछा गया है और ये टॉपिक इतना न्यूज़ में था कि हर मेजर मैगजीन में ये कवर हुआ होगा। क्वेश्चन नंबर 67, टोटल सात क्वेश्चन हो गया है। यहाँ पे वोलबाचिया मेथड के बारे में पूछा है, कंटेम्प्रेरी अफेयर्स है। दो तीन साल पहले डेंगू इतना फैल रहा था, उस टाइम ये न्यूज़ में आया था। ये उसी तरह है ना कि जैसे लास्ट ईयर आपसे मियावाकी मेथड पूछ लिया था, इस टाइम आपसे वोलबाचिया मेथड पूछ लिया है। क्वेश्चन नंबर 71, यहाँ पे एमएसएमई के डेफिनेशन के बारे में पूछा है और ये भी कंटेम्प्रेरी अफेयर्स है, दो साल पुरानी न्यूज़ है। इसके बाद सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी के बारे में पूछा है। ये क्वेश्चन आपका प्योरली करंट अफेयर बेस्ड है। नेक्स्ट वन इज़ बीटा, और बीटा का टर्म जो शेयर मार्केट में यूज़ होता है, इतना डीप में जाके आप कभी नहीं पढ़ पाओगे, चाहे कितनी भी मैगजीन पढ़ो, कितना भी न्यूज़पेपर पढ़ो। तो इस पेज में क्वेश्चन नंबर 71 और 72 ये आपका रेगुलर रिसोर्स से टैकल हो जाता। नाउ अब तक टोटल 10 क्वेश्चन हो चुका है। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। यहाँ पूछा है United Nation World Water Development Report 2022। इतनी फेमस रिपोर्ट ये नहीं है और किसी मेजर मैगजीन में ये कवर्ड भी नहीं है। ऑन टॉप ऑफ दैट जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है, like India extract more than a quarter of world ground water, इसके बाद 18% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन। तो अगर आप ये रिपोर्ट पढ़े भी होगे तब इतना डेप्थ में जाके पढ़ना पॉसिबल है नहीं।
क्वेश्चन नंबर 78 आपका करंट अफेयर का था। यहाँ पूछा है कि which one of the following countries has been suffering from decade of civil strife and food shortage and was in the news. यहाँ चार ऑप्शन था। अगर आपको पता होता तो ठीक है, बट अगर आपको नहीं पता होता और एक वाइल्ड गेस लगाना होता तो आप सोमालिया ही चूज़ करते। इसके अलावा कोई और ऑप्शन उतना सेंस बना भी नहीं रहा है। इस पेज में भी कोई करंट अफेयर बेस्ड नहीं है। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा है ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल, और इसके बारे में आप पीटी में पढ़ते। देखो जो इन क्वेश्चन के सोर्सेज हैं उसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, इसकी बात हम आगे करेंगे। ये क्वेश्चन करंट अफेयर का है, चौदह क्वेश्चन हो गया है। स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ पैक्ट, और मैंने सर्च भी किया डिफरेंट मैगजीन में, ये ट्रीटी भी बहुत रेयर है, बहुत जगह आपको नहीं मिलेगा, शायद ही आपको कहीं मिले। ये क्वेश्चन भी करंट अफेयर का है। ये क्वेश्चन बेसिकली कंटेम्प्रेरी अफेयर्स है। यहाँ पूछा है global compact for safe orderly and regular migration. Even though यहाँ पे आप एलिमिनेशन लगा सकते थे, लाइक ऑल द कंट्रीज बोला है, यहाँ पे बाइंडिंग बोला है। जनरली बहुत कम ट्रीटी होता है जो बाइंडिंग होता है, और बहुत कम ट्रीटी होता है जिसको सारी कंट्रीज साइन करती है। तो आप यहाँ से इन दोनों ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते थे, आपका आंसर हो जाता ओनली वन। बट यहाँ पे हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं कि कौन सा क्वेश्चन करंट अफेयर बेस्ड है, कौन सा आपको रेगुलर रिसोर्स में मिलेगा और कौन सा नहीं मिलेगा। ये क्वेश्चन करंट अफेयर बेस्ड है, ये भी है सत्रह। इस क्वेश्चन में आप देखो, Israel has established diplomatic relation with some Arab state. ये आपका स्टेटमेंट वन सही है। स्टेटमेंट टू देखो, अरब पीस इनिशिएटिव के बारे में बोला है, और ये इनिशिएटिव बहुत पुराना इनिशिएटिव है। किसी किसी जगह ये न्यूज़ में था जब अब्राहम अकॉर्ड न्यूज़ में था, मतलब 2020 के टाइम की बात है, और वो भी बहुत एविडेंटली आपको हर जगह देखने को नहीं मिलता। आप थोड़ा एक्स्ट्रा रिसर्च करते तब आपको ये मिलता। बहुत जगह इसको भी करंट अफेयर में क्लासीफाई करते हैं, बट ये करंट अफेयर बेस्ड नहीं है। ये करंट अफेयर बेस्ड है। फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड, पहले यूपीएससी स्पोर्ट्स से क्वेश्चन नहीं पूछता था, बट पिछले एक दो सालों में यूपीएससी स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछ रहा है। ये क्वेश्चन प्योर करंट अफेयर का था। ये क्वेश्चन भी कंटेम्प्रेरी अफेयर्स का है, ये क्वेश्चन भी कंटेम्प्रेरी अफेयर्स का है, बीस हो गया। सो टोटल सौ क्वेश्चन में से बीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो current affairs plus contemporary affairs के हैं। इन बीस क्वेश्चन में से भी आप मैक्स टू मैक्स लोगे तो दस से बारह क्वेश्चन ही आपको ऐसे मिलेंगे जो प्योरली करंट अफेयर बेस्ड हैं, जिनको आप मैगजीन में पढ़ोगे, जो पिछले एक डेढ़ साल से न्यूज़ में थे। नाउ हमने ये तो देख लिया कि कितने क्वेश्चन करंट अफेयर से आते हैं और कितने क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कंटेम्प्रेरी अफेयर से हैं या फिर स्टैटिक बेस्ड करंट हैं। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि करना क्या है, कैसे बिगन करना है, स्पेशली उनके लिए जो बहुत अच्छे से करंट अफेयर्स नहीं पढ़े हैं या फिर जो ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। देखो, सबसे पहले वो जो अपना रूटीन फॉलो कर रहे हैं, जो अपना प्लान फॉलो कर रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, मंथली मैगजीन पढ़ रहे हैं और उनके पास अपना एक शेड्यूल है, तो वो इसको फॉलो करते रहें और इसी पे ट्रस्ट करें। ये एग्ज़ाम एक रिलेटिव एग्ज़ाम है, आपको सबसे अच्छा नहीं करना है, आपको अपने ओपोनेंट से अच्छा करना है। एंड ट्रस्ट मी, अगर आप मंथली मैगजीन अच्छे से फॉलो कर रहे हो, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, then it's more than enough. इससे ज़्यादा करंट अफेयर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नाउ द क्वेश्चन अराइज कि जो ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं, वो क्या करें। काफ़ी लोग को ये फियर होता है, काफ़ी लोग पैनिक करते हैं कि उनके चांसेस कम हो गए हैं, वो प्री क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। तो ये बिल्कुल बकवास है। देखो, अभी आपके सामने तीन रिसोर्स है। पहला न्यूज़पेपर हो गया, दूसरा मंथली मैगजीन हो गया और तीसरा ईयरली कंपाइलेशन हो गया। इसमें से क्या फॉलो करें, इससे पहले आप एक एनालिसिस देखो। अभी नवंबर स्टार्ट हो गया है और मई में आपका एग्ज़ाम है। जो लोग मंथली मैगजीन स्टार्ट से फॉलो कर रहे हैं वो भी मैक्स टू मैक्स अप्रैल तक फॉलो कर पाएंगे। अप्रैल में वो मार्च का न्यूज़ पढ़ेंगे। सो इफेक्टिवली अगर आप आज से मंथली मैगजीन पढ़ना स्टार्ट करते हो तो आप पाँच महीने का पढ़ पाओगे। नवंबर का, यहाँ पे आप अक्टूबर का पढ़ोगे, फिर दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, ये पाँच महीना आप मंथली मैगजीन से कवर कर पाओगे। बट यहाँ प्रॉब्लम यह है कि नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस देखो इन पाँच महीनों में बहुत ज़्यादा नहीं आएंगे। UPSC में एक मंथ से मैक्स टू मैक्स एक या दो क्वेश्चन पूछा जाता है और ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर महीने से पूछा जाए। हो सकता है आप इन पाँच मंथ की मैगजीन को कवर करो और मैक्स टू मैक्स आपको एक से दो क्वेश्चन देखने को मिले। तो इसका कॉस्ट बेनिफिट बहुत पुअर है और जो पीछे के बैकलॉग्स हैं वो आप कवर कर नहीं पाओगे। अप्रॉक्सीमेटली छः से सात महीने का बैकलॉग होगा, छः से सात मैगजीन होगा, जो बहुत पॉसिबल है कि आप कवर ना कर पाओ। सो आपको करना क्या है, देखो जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं वो मंथली मैगजीन ना फॉलो करें। वो क्या करें कि डेली न्यूज़पेपर पढ़ें। डेली न्यूज़पेपर आप पैंतालीस से एक घंटा पढ़ सकते हो और न्यूज़पेपर के नोट्स नहीं प्रिपेयर करने हैं, सिर्फ न्यूज़पेपर को रीड करना है। और रीडिंग के प्रोसेस में अगर आपको कोई ऐसा टर्म मिले, फॉर एग्जांपल जैसे वोलबाचिया मेथड पूछ लिया था, मियावाकी मेथड पूछ लिया था, किसी ट्रीटी का नाम दिख जाए, किसी इंस्टीट्यूशन का नाम दिख जाए, तो वो आप नोट डाउन कर सकते हो। बट ऐसा नहीं कि आप न्यूज़पेपर लेके प्रॉपरली प्री के नोट्स बनाने बैठ जाओ। बहुत ज़्यादा आपको करना है तो आप एडिटोरियल्स को समराइज़ कर सकते हो। एंड फॉर प्री आप क्या कर सकते हो कि ईयरली कंपाइलेशन पढ़ सकते हो। ईयरली कंपाइलेशन में देखो बहुत सी मैगजीन आ गई है, बट फिर भी जो मुझे सबसे सटीक लगता है, सबसे एक्यूरेट लगता है, वो है पी टी थ्री सिक्सटी फाइव। और यहाँ से कितने क्वेश्चन बनते हैं, कितने क्वेश्चन नहीं बनते हैं, वो मैंने यहाँ पे कंपाइल कर दिया है। इस pdf को मैं Telegram पे अपलोड कर दूंगा, आप देख लेना। जो यहाँ पे सोर्सेज दिए गए हैं ये सारे पीटी के हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे screenshot लगा दिया है। काफ़ी क्वेश्चन आपके पीटी से सॉल्व हो जाते, बट इस बार प्रॉब्लम क्या हुई ना कि ऑप्शंस देखोगे तो वहाँ पे एलिमिनेशन बिल्कुल लग नहीं पा रहा है। तीन स्टेटमेंट में अगर आप एक जानते हो बाकी दो नहीं जानते हो, तब भी गलत होने का चांस वहाँ पे 75% है। तो ऑप्शंस क्वेश्चन को इतना टफ बना दिया है कि अगर आपको एक दो चीज़ें पता भी हैं फिर भी आप सही आंसर तक नहीं पहुँच पाओगे। नॉनदलेस आप इस pdf को डाउनलोड कर लेना, काफ़ी क्वेश्चन ऐसे हैं जो पीटी से सॉल्व हो जाते हैं। देखो पीटी थ्री सिक्सटी फाइव ऐसा नहीं कि वन स्टॉप सॉल्यूशन है, बट जितना इनपुट देते हो उसके प्रपोर्शनेट आपको काफ़ी आउटपुट मिलता है। और जैसा मैंने बोला है कि आपको करंट अफेयर्स और कंटेम्प्रेरी अफेयर्स दोनों में डिफरेंस करना आना चाहिए। प्योरली करंट अफेयर के क्वेश्चन बहुत कम होते हैं एग्जाम में, मैक्सिमम जो क्वेश्चन होते हैं वो कंटेम्प्रेरी अफेयर्स के होते हैं, दो साल ढाई साल पुराने होते हैं और आप दो तीन साल की मैगजीन उठा के नहीं पढ़ सकते हो। इसीलिए कोई भी एक रिसोर्स पकड़ो और उसको बहुत अच्छे से कंप्लीट करो, एटलीस्ट उसमें से क्वेश्चन आया तो आपका गलत ना हो। प्री के लिए आप विजन की पी टी थ्री सिक्सटी फाइव पढ़ सकते हो और मेंस के लिए जो मेंस थ्री सिक्सटी फाइव आता है उस पर रिलाई कर सकते हो। बिकॉज जो मेंस के क्वेश्चन होते हैं वो इशू बेस्ड होते हैं, ब्रॉड क्वेश्चन होते हैं। UPSC हमेशा वही इशू पूछेगा जो पिछले एक डेढ़ साल से न्यूज़ में होंगे और वो चीज़ मोटा मोटा मैगजीन में कवर हो ही जाता है। मैंने इस वीडियो में प्री को एनालाइज किया है, अपने फर्दर वीडियोज़ में मैं मेंस के भी करंट अफेयर को एनालाइज करूँगा एंड आई शो यू कि वहाँ मेजर इशू ही पूछा जाता है। So finally to conclude myself, the one resource which you should follow at this point of time, अगर आप ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हो तो पी टी थ्री सिक्स फाइव पढ़ना एंड अलॉन्ग विद दैट आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो एंड दिस विल इंश्योर कि आप कंपटीशन में रहो। और जो टाइम आप यहाँ पे सेव कर रहे हो उसको आप art and culture, ancient history, medieval history, economics, जो भी आपका स्टैटिक पार्ट है उसको बिल्डअप करने में इन्वेस्ट करो। Thank you for your time.